Very good afternoon, class 6th. Today I am going to teach you grammar and chapter is 8. Lesson का नाम है Verb. Verb को हिंदी में हम क्रिया कहते हैं। What is verb? Verb is a word which says something about a subject. ठीक है, Verb वो क्रिया होती है जो सब्जेक्ट के बारे में बताती है। सब्जेक्ट मैंने ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ पहले भी। यहाँ पे सब्जेक्ट जो होता है हमारा कर्ता होता है, जो करने वाला होता है, जो डूअर होता है, उसी को हम कहते हैं सब्जेक्ट। ठीक है, जैसे सेंटेंस यहाँ पे देखो लिखा हुआ है my mother cooks. तो यहाँ पे my mother क्या सब्जेक्ट है और उस सब्जेक्ट के बारे में जो बताया जा रहा है मतलब कि क्या पकाती हैं, तो हमारा जो पकाना है वो हमारा Verb कहलाता है। और मैंने आप लोगों को कई बार Verb काफ़ी लिखा चुका हूँ, तो आप Verb इतने ढेर सारे हो गए हैं कि आपको प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। जो जिसमें ना वर्ड आता है, जैसे उठना, जागना, सोना, रहना, तो यहाँ पे देखिए जो Verb है हाईलाइटेड है, वो मैं आपको बता देता हूँ। Ramesh has a pink frock. यहाँ पे क्या है, रमेश, रीमा, सॉरी रीमा लिखा हुआ है, वो क्या है कि रखती है। यहाँ पे रखना जो है मतलब क्या है, Verb है। ठीक है, बाकी सारे ऑब्जेक्ट हैं। इसके आगे देखो देर वो the story was interesting. यहाँ पे जो स्टोरी है वो क्या थी, रोचक थी। तो यहाँ पे रोचक जो है ऑब्जेक्ट है और यहाँ पे स्टोरी है मतलब कि कोई कहानी वो क्या था, थी। वो जो स्टोरी जो थी वो मतलब कि रोचक थी। अगला है Delhi is a highly polluted city. Delhi मतलब बहुत ही ज़्यादा प्रदूषित शहर है। तो यहाँ पे है जो वर्ड है वो तुम्हारा क्या है, Verb है। ठीक है, तो Verb कई तरह के होते हैं जो देखा होगा। एक Verb होता है जो एक्शन दिखाता है, एक Verb होता है जो बताता है कि मतलब कि सेंटेंस का पोजीशन क्या है। ठीक है, ऐसे Verb जो सिंपल Verb होते हैं जो बताते हैं, जैसे this is a boy, तो यहाँ पे इज क्या है तुम्हारा Verb है। ऐसे यहाँ पे देखो कई सेंटेंसेस के रूप में बता रखा है। जो पहला सेंटेंस है my mother cooks, ये बताता है कि ये तुम्हारा टेंस से रिलेटेड है और यहाँ पे जो Verb है जो हम Verb की फर्स्ट सेकंड थर्ड फॉर्म यूज करते हैं। ठीक है, यहाँ Reema has a pink frock, यहाँ पे देखो सिंपल Verb है जो हैज़ बताता है हम रखना कहते हैं। ठीक है, यहाँ पे अगेन वॉज Verb है, सिंपल Verb है, यहाँ पे is simple Verb है और आगे देखो कि यहाँ पे सब जो दिखा रखा है cooks, is and was, has, ये सारे Verb होते हैं। अब आगे दे रखा है function of the verb. Verb के फंक्शन क्या है। Verb denote the action, जैसे मैंने बताया कि मतलब Verb क्या डिनोट करता है कि कोई क्रिया किसमें एक्शन में चल रही होती है उसको हम Verb कहते हैं। ठीक है, इसमें एक सब्जेक्ट होता है। The water freezes in the cold, यहाँ पे देखो फिर टेंस से रिलेटेड है जो मतलब बता रहा है फ्रीज मतलब क्या, जमना क्या है, वो हमारा Verb है। मिस्टर चावला टॉट, यहाँ पे पढ़ाना क्या है, Verb है। आगे देखोगे चिल्ड्रन प्ले, यहाँ पे प्ले Verb है। Verbs denote the states of the subject, सब्जेक्ट की दशा को बताता है and what the subject is, और सब्जेक्ट क्या है ये भी बताता है, ठीक है। अगले पेज पर आ जाएंगे, पेज नंबर 42। यहाँ पे एग्जांपल दे रखा है राहुल इज़, यहाँ पे जितने भी हैं ये सिंपल Verb है। डॉक्टर कलाम इज़, ये भी सिंपल Verb है। सचिन एंड सौरभ आर, ये भी सिंपल Verb है। I am, आई के साथ जो Verb लगता है वो है, ठीक है। Verbs denote what is done to the subject, ये Verb ये बताता है कि सब्जेक्ट के लिए क्या किया गया है, ठीक है। अगला देखिए एग्जाम्पल क्या है, जॉन वाज पनिश्ड, ये तुम्हारा टेंस से रिलेटेड है, Verb की सेकेंड फॉर्म है, ठीक है। रानी वाज बिटन, यहाँ पे देखोगे ये भी Verb है जो हमारा पैसिव वॉइस में है। ग्रामर इज बीइंग टॉट, यहाँ पे पैसिव वॉइस के लिए, ठीक है, टॉट पढ़ाया जाना। Verbs denote the position by the subject, और Verb भी डिनोट करता है कि मतलब कि कहाँ पे सब्जेक्ट को कौन फॉलो कर रहा है, ठीक है। आगे he has a green bag, ये सिंपल Verb है। लायंस हैव, ये भी सिंपल Verb है। Mister Joshi has a car, ये भी सिंपल Verb है, जहाँ पे हैज़ का मतलब होता है। रिमेंबर टेंस, यहाँ पे कह रहा है am is used with the pronoun I, ठीक है, आई के साथ हमारा जनरली एम यूज होता है, और pronoun he, she, it and singular noun. Are is used with the pronoun you, you के साथ हमारे साथ कौन सा आर आता है। आप लोग बहुत से सेंटेंस बना चुके हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। वी, यू, वी, दे के साथ हम प्लूरल नाउन्स के साथ आर का यूज करते हैं, ठीक है। Was is used for the pronoun I, he, she, it और singular noun. Was it the simple past form of am and is, ठीक है। एम और इसका सिंपल पास्ट क्या होता है, वॉज भी कहलाता है। Were is use the pronoun you, are, we, they और प्लूरल नाउन्स के लिए होता है। Were is the simple past form of are, are का जो अगर हम पास्ट की बात करें तो वो वर कहलाता है। Has is used for the pronouns he, she, it and singular noun, ठीक है। जो आप सेंटेंस बना रहे हो उसमें जो यूज किया जाता है वहाँ पे इसी के बारे में बता रहा है। हैव जैसे होता है, have is use for the pronoun I, you and we, ठीक है। जहाँ पे आई, you, we आते हैं वहाँ पे हैव लगाते हैं और प्लूरल नाउन्स के लिए भी यूज करते हैं। Had is use for the pronoun I, you, we, they, और जैसा कि ये हैज़ का हमारा सेकेंड फॉर्म भी कहलाता है, ठीक है। She, it and singular and the plural noun. Had is a simple past form of the have and has, ठीक है। यहाँ पे देखिए हैव और हैज़ का पास्ट हैड भी कहलाता है, और हैड जहाँ पे यूज किया जाता है, हैड सारे में यूज किए जाते हैं, चाहे वो सिंगुलर नाउन हो, चाहे प्लूरल नाउन हो, चाहे ही, she, it हो, चाहे आई, you, we और दे कोई हो। लास्ट लाइन है has, have and had are use to indicate possession, और साथ ही साथ ये इंडिकेट भी करता है कि किसके साथ ये बिलोंग करता है कोई सामान।
अगला वर्ब्स आर थ्री टाइप, तीन तरह के होते हैं, ट्रांजिटिव Verb, इंट्रांजिटिव Verb और auxiliary verb. Transitive verb, which verb requires an object, ठीक है, ट्रांजिटिव Verb वो Verb कहलाता है जिसमें ऑब्जेक्ट की ज़रूरत होती है, ठीक है, जिसके, जिसके थ्रू क्या होता है, हमारा कंप्लीट सेंस क्रिएट होता है, वरना सेंटेंस का कोई मतलब नहीं रहता। मतलब कि कंप्लीट अर्थ फुल सेंटेंस बनने के लिए हमारा ट्रांजिटिव Verb ऑब्जेक्ट के साथ रहना बहुत ज़रूरी है। Example, I have purchased a bike. अब जैसे मैं बोलता I have purchased, मैंने क्या खरीद लिया, अब तो अगर ऑब्जेक्ट नहीं रहता तो हमें पता नहीं चलता हमने क्या खरीदा। तो यहाँ पे देखो I have purchased a bike, जो कंप्लीट सेंस देता है। आगे I saw him yesterday, मैंने कल उसे देखा। तो यहाँ पे जो हमारा ट्रांजिटिव Verb कहलाता है, ठीक है, जहाँ पे ऑब्जेक्ट होता है वहाँ पे ट्रांजिटिव Verb होता है। In the sentence above verb have purchased and saw requires object a bike and him respectively to make a complete sentence. तो हमें ये क्या होता है, कंप्लीट अर्थ बताता है, ठीक है, कोई भी सेंटेंस का कंप्लीट अर्थ हमें जब कंप्लीट करता है तो उसे हम ट्रांजिटिव Verb कहते हैं। आगे एग्जाम्पल में देखिए, love, order, bring, demand, hate, punish, dig, desire etcetera. The noun और pronoun that is affected by or receive the actions of the verb is known as object. ठीक है, जब भी नाउन प्रोनाउन होते हैं तो वहाँ पे कहीं ना कोई कोई Verb के साथ एक्शन होता है और उसको शो करने के लिए हमारा जो होता है वो ऑब्जेक्ट कहलाता है। जैसे they punish the naughty student, तो दे पनिश्ड, उन्होंने पनिश किया किसको, नॉटी स्टूडेंट को। नॉटी स्टूडेंट हमारा क्या ऑब्जेक्ट है और पनिश्ड क्या है हमारा ट्रांजिटिव Verb है। In this sentence object the verb punished is not naughty student. अगला है intransitive verb. Intransitive verb, verb that do not require an object. ऐसे Verb जिसे ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं होती है उसे हम इंट्रांजिटिव Verb कहते हैं। जैसे I ran daily, I run daily, मैं डेली दौड़ता हूँ। सी लाफ्स, वो हंसती है, ठीक है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं है ना, तो हमारे क्या इंट्रांजिटिव Verb है। चिंटू वेप्ट, चिंटू रोया, ये इंट्रांजिटिव Verb हमारा कहलाएगा। अगले पेज की तरफ बढ़ते हैं, पेज नंबर 44, ठीक है। Example die, care, go, come, rise, ये हमारे इंट्रांजिटिव Verb है। अब देखते हैं ऑक्सिलरी Verb क्या कहलाता है। ऑक्सिलरी Verb बहुत सिंपल Verb होता है, ये पढ़ चुके हो। हमारे सारे हेल्पिंग Verb को ही ऑक्सिलरी Verb भी कहते हैं, ठीक है, उन्हीं को हम ऑक्सिलरी Verb कहते हैं। ऑक्सिलरी Verb भी दो तरह के होते हैं, एक होता है प्रिंसिपल ऑक्सिलरी और एक होता है मॉडल ऑक्सिलरी। जो प्रिंसिपल ऑक्सिलरी होता है जो हम आ, अपने टेंस में पढ़ते हैं, ठीक है, जैसे बी, बी का मतलब मैंने पहले बताया, बी, वॉज एंड बीइंग कहलाता है। हैज़, हैव, हैड, ये सारे हमारे प्रिंसिपल ऑक्सिलरी होते हैं। Do, does, ये भी प्रिंसिपल ऑक्सिलरी होते हैं। अब मॉडल ऑक्सिलरी की बात करते हैं तो modal auxiliary will, shall, can, इनका would, should, could, may, might, ये हमारा ऑक्सिलरी Verb कहलाते हैं, ठीक है। तो ऑक्सिलरी Verb हमारे दो तरह के होते हैं, एक प्रिंसिपल Verb और मॉडल ऑक्सिलरी कहलाता है। यहाँ पे देखिए हमारा एक्सरसाइज कंप्लीट है, इसको आप लिख लीजिएगा, मैं फ़ोटो खींच करके भेज दूँगा। ये भी कंप्लीट है, इसको भी आप लिख लेना, ठीक है। यहाँ पे रिकग्निशन करना होता है सेंटेंस को कंप्लीट करने के लिए।
राइट। यहाँ आपका चैप्टर ख़त्म हो जाता है। तो आप क्या करोगे, पहले तो आप रीडिंग करोगे, ठीक है, और रीडिंग करने के बाद फिर आप क्या करोगे, इस चैप्टर को जो मैंने यूट्यूब लिंक से दे रखा हुआ है, तो आप लोग इसको एक काम करो, इसको सब्सक्राइब कर लो, ठीक है, लाइक करो, कमेंट करो, तो जिससे क्या होगा, जो भी मैं वीडियोस बनाता हूँ, रात को बनाता हूँ, दिन को बनाता हूँ, तो ये आपको डायरेक्टली आपके उसमें एक नोटिफिकेशन के तहत आ जाएगा कि मैंने एक वीडियो डाउनलोड किया। चाहे तो पहले भी देख सकते हो, चाहे तो पढ़ने के दौरान देख सकते हो। तो अच्छा रहेगा कि आप पढ़ने के दौरान ही देखो, और अभी जैसे कर लेते हो तो फिर आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा कि हाँ मैंने ये वीडियो तैयार कर रखी हुई है अगली क्लास के लिए, राइट। और आपके लिए फ़ायदेमंद होगा, मेरे लिए फ़ायदेमंद हो जाएगा, समझ गए। तो अभी तो क्या करना है आपको, first reading, second YouTube से लिंक जो वीडियो को पूरी तरह से समझना है, थर्ड जो फोटो मैंने भेज रखा है उसको देख के करो, चाहिए इस वीडियो को देख करके आप सारे सारे नोट कर लो। ये आपका फिनिश हो जाता है, ठीक है, और यहीं पे आपकी क्लास ओवर हो जाएगी। Thank you, have a nice day, bye bye, take care everyone, thank you so much.